Hello students, welcome to the classes. I am Ishwar Viswas, a passionate biology lecturer. बात करते हैं टॉपिक के रिगार्डिंग। तो देखिए लास्ट LECTURE में हम लोग पढ़ चुके थे आपके सामने लाइक पेरिस्टालसिस क्या है, मैंने आपको बताया था जो फूड की मूवमेंट होती है उसी को हम पेरिस्टालसिस बोलते हैं, ठीक है ना। अच्छा, और ये होता किस वजह से? कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है। पेरिस्टालसिस का फायदा क्या है कि अगर हम इंसान को उल्टा भी कर दें तब भी हमारे मुंह से खाना वापस नहीं निकलता है। क्यों नहीं निकलता है? क्योंकि जो मूवमेंट होती है वो एक यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट है, ठीक है ना, मतलब आगे की तरफ ही फूड की मूवमेंट देखने को मिलती है। अच्छा, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं पेरिस्टालसिस के रिगार्डिंग कि भाई उल्टी जो होती है, उल्टी जैसे में वोमिटिंग आ जाती है, वोमिटिंग वाले केस को हम क्या बोलते हैं? तो वोमिटिंग वाले केस में, वोमिटिंग वाले केस में क्या होता है भाई इंसानों, सुन लीजिए ध्यान से। वोमिटिंग वाले केस में जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है वो रिवर्स हो जाती है, ठीक है ना, मतलब स्टमक से माउथ की तरफ हो जाती है। कहां से कहां तक? स्टमक से माउथ की तरफ। और इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम? रिवर्स पेरिस्टालसिस, ठीक है ना, रिवर्स पेरिस्टालसिस, रिवर्स पेरिस्टालसिस, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं? वोमिटिंग बोल देते हैं, ठीक है, वोमिटिंग बोल देते हैं। चलो ये सब बातें हैं, अब मैं ज्यादा डिटेल में जाऊंगा नहीं, नहीं तो आप फिर दिक्कत में आ जाएंगे। अब सुनिए फिलहाल, इसके बाद आगे बात करता हूं मैं आप लोगों से। मैंने आपको बताया था टूथ डिके क्या होता है, ठीक है, और डेंटल केरीज क्या होती है, इन सब के बारे में मैंने डिस्कशन किया था, ठीक है। अच्छा, और मैंने डिस्कशन किया था एनसीईआरटी क्वेश्चंस मैंने डिस्कस किए थे, ठीक है। अब फाइनली हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने LECTURE को फर्दर, और इस LECTURE में हम पढ़ेंगे द प्रोसेस ऑफ RESPIRATION, ठीक है, कि RESPIRATION क्या होता है। बेसिक आइडिया मैंने आप लोगों को पहले से ही दे दिया है फिलहाल, फिर भी मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा, क्या पता कुछ लोगों को पता ही ना हो, इसीलिए। तो देखिए RESPIRATION क्या होता है। RESPIRATION is the break down, ठीक है ना, क्या होता है? ब्रेक डाउन होता है, ब्रेक डाउन ऑफ फूड। तो फूड का क्या होगा? ब्रेक डाउन होगा, वो फूड जो हमने एब्जॉर्ब किया था, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊं डाइजेशन की प्रोसेस क्या है, अगर मैं आपको रिकॉल कराऊं डाइजेशन से, क्योंकि डाइजेशन के बाद ही ये प्रोसेस जो हम पढ़ने जा रहे हैं RESPIRATION की, ये आपस में रिलेट कैसे करते हैं वो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो सुनिएगा ध्यान से इंसानों। डाइजेशन में क्या होता है, डाइजेशन में जो हम कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स फूड को हमने क्या किया था, ब्रेक डाउन किया था सिंपल फूड में। किसमें? सिंपल फूड में। और हमने उसको उतना सिंपल बनाया कि उसको हम क्या कर सकें, एब्जॉर्ब कर सकें। क्या कर सकें? एब्जॉर्ब कर सकें। अब एब्जॉर्ब होने के बाद ये एसिमिलेट होता है, मैंने आपको स्टेप्स बताए होंगे डाइजेशन के, ठीक है ना। तो एसिमिलेशन की प्रोसेस से ये एक एक सेल तक पहुंच जाता है फूड। लाइक अगर फूड को मैं यहाँ पे रेड कलर से दिखाऊं तो फूड जो है वो एक एक सेल तक पहुंच जाता है और फिर सेल के अंदर क्या कर लेता है, एंट्री कर लेता है, ठीक है ना, एंट्री कर लेता है सेल के अंदर।
अब सेल के अंदर क्या होता है? सेल के अंदर होता है RESPIRATION. सेल के अंदर अब कौन सी प्रोसेस चलेगी? RESPIRATION. Now what is RESPIRATION? RESPIRATION is the breakdown. अभी मैंने यहाँ बता रहा हूँ, नीचे नीचे देखिए, मैं यहाँ पर बता रहा हूँ इसके बारे में, इधर ही तो बता रहा हूँ कि RESPIRATION क्या है। तो फाइनली अब हम RESPIRATION की प्रोसेस को पढ़ने जा रहे हैं। तो RESPIRATION में क्या होता है? ब्रेकडाउन होता है इस फूड का, ठीक है, फूड का ब्रेकडाउन होता है किसमें? इनटू इनऑर्गेनिक सबस्टांसेस। किसमें? इनऑर्गेनिक सबस्टांसेस में। चलो इनऑर्गेनिक सबस्टांस क्या पता कुछ केस में वैलिड ना करें, मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल आप ये देख लो कि RESPIRATION में क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है फूड का और लिबरेट होती है बाय लिबरेटिंग एनर्जी, ठीक है ना। एक चीज जरूर निकलेगी फूड के ब्रेकडाउन से, लिबरेटिंग एनर्जी। तो फूड का ब्रेकडाउन करना है हमने और, अ, ब्रेकडाउन के बाद एनर्जी को रिलीज कराना है, ठीक है ना। और उस एनर्जी को फिर यूज में लेना है, यूज में लेना है, ठीक है। अच्छा, तो RESPIRATION क्या हो गया? सिंपली, सिंपली हो गया RESPIRATION breakdown of food and liberating energy, ठीक है ना। फूड के ब्रेकडाउन से जो एनर्जी लिबरेट होती है उसी प्रोसेस क्या बोलते हैं हम? RESPIRATION बोलते हैं। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आगे आपको पढ़ाता हूँ RESPIRATION के टाइप्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है। फिलहाल उसको भी पढ़ाने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सुनिएगा ध्यान से, आप डेली LECTURE अटेंड कर ही रहे हो, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। हाँ जी, तो सुनिए ध्यान से, मैं ना आपको एक चीज पढ़ाने जा रहा हूँ। देखिए भाई, बेसिक आइडिया ले रहे हैं हम लोग, ठीक है, तो सुनिए ध्यान से। आपको मैंने यहाँ तक तो बता ही दिया है कि सेल के अंदर ग्लूकोज आ चुका है, मतलब जो भी हमने फूड लिया है, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ सिर्फ ग्लूकोज का, ठीक है। हमारे फूड में, अ, फूड का जब ब्रेकडाउन हुआ था, मान के चलो कॉम्प्लेक्स फूड हमने खाया, ठीक है, फूड का ब्रेकडाउन होकर क्या बनता है, सिंपल यूनिट्स बनती हैं। क्या बनती हैं? सिंपल यूनिट्स बनती हैं, ठीक है जी, सिंपल यूनिट्स बनती हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बहुत कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट खाया, क्या खाया? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट मैंने ईट किया, ठीक है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को ईट करने के बाद जब उसको मैंने डाइजेस्ट किया तो सबसे सिंपल यूनिट क्या हो जाएगी उसकी? ग्लूकोज हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ग्लूकोज, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप ये समझिए ग्लूकोज हो जाएगी सबसे सिंपल यूनिट, ठीक है जी। अच्छा, अब ये ग्लूकोज ब्लड स्ट्रीम में है, ठीक है ना। जैसे कि ये ग्लूकोज को एब्जॉर्ब कहाँ पे किया जाता है? विलाई के थ्रू तो एब्जॉर्ब किया जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। अगर आपको याद आई तो मैं आपको स्लाइड्स दिखा देता हूँ, हम्म, हो जाता है इस उम्र में, आप लोग भूल सकते हो, तो मैं आपको स्लाइड दिखा देता हूँ। मैंने आपको ये चीजें यहाँ पढ़ाई थी, आ, इस वाली स्लाइड में यहाँ पढ़ाया था, यहाँ पढ़ाया था कि देखो यहाँ पर होता है इसका एब्जॉर्प्शन, मैंने लिख रखा है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ होता है, इस विलाई के थ्रू इसका एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है जी। चलो वापस अपने टॉपिक पर आते हैं, ठीक है। तो फूड एब्जॉर्ब होकर कहाँ आ गया? ब्लड स्ट्रीम में आ गया, ठीक है। और ये जो ब्लड स्ट्रीम है टोटल कॉन्सेप्ट क्लियर करने जा रहे हैं हम, ठीक है ना। मान चलो इसके चारों तरफ है ब्लड, इस सेल के चारों तरफ क्या है, ब्लड, ठीक है, ब्लड है। तो इस ब्लड में क्या आ गया, इस ब्लड में आ गया है ग्लूकोज, ठीक है, मतलब वो सिंपल फूड, क्योंकि हमने फूड को कब तक डाइजेस्ट किया, जब तक कि वो किसमें कन्वर्ट ना हो जाए, सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट ना हो जाए। तो मान के चलिए फॉर एग्जांपल कार्बोहाइड्रेट सबसे सिंपल फॉर्म अपनी जो कि ग्लूकोज है उसमें कन्वर्ट हो चुका है। अब फिलहाल इस, इस ब्लड में क्या घूम रहे हैं, ग्लूकोज घूम रहे हैं, ठीक है, ग्लूकोज है, ग्लूकोज। आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, ये ग्लूकोज जो है ये एक शुगर है। ग्लूकोज क्या है, एक शुगर है। पहचानते कैसे हैं हम कि कोई चीज शुगर है या नहीं है? शुगर के लिए आप एक बात को याद रखना, हमेशा मंत्र दे रहा हूं, शायद पहले भी दे चुका हूं, लास्ट में ना ओज आता है। शुगर में क्या आता है लास्ट में, ओज। और जो ये लास्ट में वर्ड आते हैं, लास्ट में आने वाले वर्ड को हम सफिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सफिक्स। तो शुगर में क्या सफिक्स आता है, ओज सफिक्स आता है, ठीक है जी। अच्छा, तो ये शुगर होता है, ठीक है। अब जिसके ब्लड में, जिसके ब्लड में जितना ज्यादा शुगर होगा, ठीक है, आपने सुना होगा ये एक वर्ड कि किसी के ब्लड में क्या होता है, शुगर होता है। शुगर नहीं, शुगर मतलब ग्लूकोज होता है, ठीक है ना। अगर किसी के ब्लड में ग्लूकोज ज्यादा है तो हम क्या बोलेंगे, मतलब लिमिट से ज्यादा है, लिमिट से ज्यादा है अगर उसके अंदर ग्लूकोज, तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे, सॉरी, उस कंडीशन को हम क्या बोलेंगे, उस कंडीशन को हम बोलेंगे डायबिटीज मेलिटस। क्या बोलेंगे, डायबिटीज मेलिटस, ठीक है ना। ये एक्स्ट्रा है आप लोगों के लिए। और अगर किसी के अंदर ग्लूकोज लिमिट से कम मिल रहा है, जो गिवन अमाउंट है, जो अमाउंट हमें मिलनी चाहिए, अ, ग्लूकोज की ब्लड के अंदर, अगर ये उससे भी कम मिल रहा है तो उस कंडीशन को हम बोलेंगे डायबिटीज, ठीक है, इंसिपिडस, ठीक है, डायबिटीज इंसिपिडस। इसको हम डायबिटीज टाइप वन बोल देते हैं, ठीक है, और इसको हम बोल देते हैं डायबिटीज टाइप टू, ठीक है ना, इसको हम बोलते हैं डायबिटीज टाइप टू। तो ये एक्स्ट्रा ज्ञान है जो आपको याद रखना है। और इस बात से बस ये बात भी क्लियर हो रही है कि ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज होता है, ठीक है ना, बस मुझे ये बात बतानी थी। अगर ग्लूकोज नॉर्मल मिल रहा है तो कोई बात नहीं, हेल्दी पर्सन है, और नॉर्मल अमाउंट से ज्यादा अमाउंट में मिलता है, ज्यादा अमाउंट में मिलता है तो उस कंडीशन को, उस बीमारी को हम बोलेंगे डायबिटीज मेलिटस। बोलते हैं ना शुगर हो जाएगी भाई, चीनी मत खाओ, है ना। अच्छा, और अगर गिवन अमाउंट से कम अमाउंट में मिल रहा है वो ग्लूकोज, तो उसको हम बोलेंगे डायबिटीज इंसिपिडस, जिसको आप डायबिटीज टाइप टू बोल सकते हो। और ऐसे इंसान को जबरदस्ती चीनी खिलाई जाती है कि भाई खाया कर, मीठा खाया कर कुछ, ठीक है, हाँ जी। तो ये शुगर की जो बीमारी होती है ना, उसी के ही दो टाइप हैं।
ठीक है। अच्छा, ये शुगर की बीमारी है, ठीक है ना, जो शुगर की बीमारी है, क्लियर है। मैं इसको मिटा देता हूँ, कहीं कंफ्यूज हो जाए आप लोग। देहाती भाषा में हम लोग इसको शुगर की बीमारी बोल देते हैं, लेकिन एक्चुअल में वो डायबिटीज होता है, ठीक है। अच्छा, आप ये बात तो फाइनली मान चुके हो कि वो जो हमने खाना खाया था वो सिंपल यूनिट में कन्वर्ट होकर के हमारी ब्लड स्ट्रीम में आ चुका है। ये क्या है जो मैंने यहाँ बनाया, ये है हमारी ब्लड स्ट्रीम, ठीक है ना। अच्छा जी, अब ये ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज जो आ गया है, अब ये क्योंकि ब्लड के अंदर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन क्या हो गई है, ग्लूकोज की कंसंट्रेशन ज्यादा हो गई है, ठीक है, ग्लूकोज कंसंट्रेशन ज्यादा हो गया है, तो अब ये ग्लूकोज अपनी हायर कंसंट्रेशन से मूव करेगा लोअर कंसंट्रेशन, मतलब सेल के अंदर तो ग्लूकोज की कंसंट्रेशन कम हो गई ना, सेल के अंदर क्या हो गई ग्लूकोज की कंसंट्रेशन पहले से कम थी, मतलब इसको खाना चाहिए, तो ग्लूकोज कहाँ से कहाँ मूव कर रहा है, अपनी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, ठीक है ना। इस तरह से ये मूव कर जाएगा इसके अंदर। और इस प्रोसेस को बोलते क्या है हम, मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स या molecules from higher concentration to lower concentration, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डिफ्यूजन। मैंने नाइन्थ क्लास में पढ़ा रखा है बच्चों को, और आप लोगों ने अगर नहीं पढ़ा है तो याद रखना, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, diffusion, the movement of particles from higher concentration to lower concentration, ठीक है ना, द मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, from higher concentration to lower concentration, मतलब ज्यादा मात्रा से कम मात्रा की तरफ मूवमेंट होना, ठीक है। अब और ज्यादा बेसिक ज्ञान में नहीं दे सकता, नहीं तो फिर हम चैप्टर को ही नहीं कर पाएँगे भाई, है ना। अच्छा, तो ये जो मूवमेंट हो रही है ये हो जाएगी, ठीक है। अब ग्लूकोज अंदर आ चुका है, और जब ग्लूकोज अंदर आएगा, ठीक है जी, ग्लूकोज अंदर आ गया, ठीक है, ग्लूकोज अंदर आ गया। अब ब्लड के अंदर ऑक्सीजन भी होता है, जो हम सांस लेते हैं, हमने ऑक्सीजन अंदर ली थी ना सांस लेकर के, हमने सांस ली, ऑक्सीजन आया, ऑक्सीजन भी ब्लड के थ्रू कहाँ आ जाएगा, इसके अंदर। तो अब टोटली क्या आ गया सेल के अंदर, सेल के अंदर आ गया, एक तो आ गया ग्लूकोज, ग्लूकोज का मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ C six H twelve O six plus six O two, ठीक है ना, मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा, और रिएक्शन करने के बाद क्या बना देगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसके न्यूक्लियस को मिटा रहा हूँ, ठीक है ना, ये जो मैं मिटा रहा हूँ इसको न्यूक्लियस बोलते हैं, अब मैंने इसको मिटा दिया है, ठीक है। अच्छा, तो ग्लूकोज और ऑक्सीजन रिएक्ट करके कौन सी रिएक्शन शो करेंगे, ये रिएक्ट करेंगे आपस में सेल के अंदर। अब जब ये रिएक्शन करेंगे तो ये बना देंगे six C O two plus six H two O, और मिलेगी हमें एनर्जी। मतलब कि जो ये फूड था, ये जो फूड था, ये जो फूड था जो हमने सिंपल फॉर्म में एब्जॉर्ब किया था, ऑक्सीजन के एडिशन से इसका क्या हो गया, ब्रेक डाउन हो गया, छोटे छोटे भागों में क्या हो गया, टूट गया है, और क्या निकाल दी इसने अपने अंदर से, एनर्जी निकाल दी।
और इसी रिएक्शन को ही हम बोलते हैं RESPIRATION रिएक्शन, ठीक है ना। अगर कोई भी आपसे पूछे write down the RESPIRATION reaction, तो आप कैसे लिखेंगे? इसी तरह से लिखेंगे, C six H twelve O six plus six O two, और रिएक्शन के बाद क्वालिटी खराब नहीं करेंगे अपनी टीचिंग की, ठीक है। रिएक्शन के बाद क्या बनेगा? रिएक्शन के बाद बनेगा six C O two plus six H two O और प्लस एनर्जी। तो हमारी जो डेफिनेशन थी RESPIRATION की, वो यहाँ पर वैलिड हो जाती है कि यहाँ पर क्या होता है, ब्रेक डाउन ऑफ फूड होता है, है ना, और क्या रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज होती है। तो मेरे हिसाब से आप इसको समझ सकते हो, और अगर नहीं आया है समझ में तो दोबारा से इस वीडियो को देख लीजिए यहाँ से, ठीक है, क्योंकि ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है। फिलहाल अब आप खुद देखिए, जैसे जैसे यहाँ पे जो फूड है वो अंदर आता जा रहा है और ऑक्सीजन रिएक्ट करता जा रहा है और लगातार CO2 यहाँ पर बनती जा रही है, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि अंदर में CO2 की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। मैं CO2 को ब्लू डॉट से दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि सेल के अंदर CO2 क्या हो गई है, बहुत ज्यादा हो चुकी है। अब CO2 की कंसंट्रेशन अंदर ज्यादा हो गई, अब CO2 कहाँ से कहाँ मूव करेगा, अपनी हायर कंसंट्रेशन मतलब इनसाइड ऑफ सेल से आउटसाइड ऑफ सेल मूव करेगा, ठीक है ना। अब ये CO2 कहाँ से कहाँ जाएगा, अंदर से बाहर की तरफ निकलेगा। कौन सी प्रोसेस से, डिफ्यूजन से। ऑक्सीजन भी कौन सी प्रोसेस से अंदर आया, डिफ्यूजन की प्रोसेस से अंदर आया, ठीक है ना। तो डिफ्यूजन बहुत ज्यादा जरूरी प्रोसेस है, ये आपने याद रखनी है, ठीक है। तो ये भी डिफ्यूजन से ही बाहर आ गया है। मैं D I double F dot लिख, चलो लिखता हूँ पूरा डिफ्यूजन। तो ये डिफ्यूजन से बाहर आ गया CO2, और बाहर किसमें आ गया, वापस से ब्लड स्ट्रीम में बाहर आ गया। बाहर क्या है बच्चों, बाहर है ब्लड स्ट्रीम, ठीक है ना, ब्लड स्ट्रीम। तो बाहर भी किसमें आ गया, ये ब्लड स्ट्रीम में आ गया। और ब्लड के थ्रू वापस से ये CO2 कहाँ निकाल देंगे हम, लंग्स में पहुँचा देंगे, और लंग्स के थ्रू फिर हम वापस से क्या रिलीज करते हैं, CO2 को रिलीज करते हैं। तो नॉर्मली बहुत सारे बच्चे ऐसी डेफिनेशन देते हैं कि सर RESPIRATION का मतलब होता है ऑक्सीजन को अंदर लेना और CO2 को बाहर छोड़ना। भाई नहीं, इसको हम RESPIRATION नहीं बोलते, ठीक है ना। इस प्रोसेस को हम ब्रीथिंग बोलते हैं, मतलब सांस लेना और सांस छोड़ना, सांस लेना और सांस छोड़ना, ठीक है। लेकिन ये ऑक्सीजन अंदर कैसे, अंदर आके क्या करता है, CO2 कैसे कैसे बनता है, ये सब बातें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है ना। क्विक रिव्यू करा देता हूँ फटाक से, ठीक है। हमने खाना खाया, सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट किया, वो ब्लड स्ट्रीम में आया वो खाना, और वो ब्लड स्ट्रीम में आने के बाद हमारी सेल तक पहुँचा, ठीक है। सेल के अंदर कौन सी प्रोसेस से गया, डिफ्यूजन से गया है, ठीक है। अंदर चला गया, अंदर जाने के बाद इसकी रिएक्शन ऑक्सीजन से होती है, क्योंकि ऑक्सीजन भी हम लेते हैं, सांस लेते हैं ना, तो ऑक्सीजन अंदर आया और उसके साथ रिएक्शन हुई, CO2 बना और CO2 हमने बॉडी से बाहर निकाला और हमें एनर्जी भी मिल गई। क्लियर है? तो ये ही था RESPIRATION की रिएक्शन। और RESPIRATION की डेफिनेशन क्या बन जाती है, मैं दोबारा से बताऊँ तो आपको, the breakdown of food material to release energy इससे एनर्जी रिलीज़ होती है। क्लियर है ना बच्चों? अब यहाँ तक का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसकी बाद जो भी बातें हैं वो मैं अभी करने जा रहा हूँ, ठीक है ना? अच्छा LECTURE है, आगे चलते हैं। इसको मैं रेज कर रहा हूँ, ठीक है भाई इंसानों? हाँ जी। अब इसके बाद चलते हैं अपने वापस स्लाइड पर, ठीक है जी? हाँ जी, मैं बात कर रहा था अपनी इस स्लाइड के बारे में RESPIRATION के बारे में, ठीक है? अच्छा तो RESPIRATION का पहला स्टेप हमने क्या देखा? RESPIRATION सबसे पहले हमने देखा ब्रेक डाउन ऑफ़ ग्लूकोज क्या देखा हमने? ब्रेक डाउन ऑफ़ ग्लूकोज ठीक है ना? भाई इंसानों, ये बात याद रखना RESPIRATION में ब्रेक डाउन होता है किसका? ग्लूकोज का, और हमें क्या मिलती है? एनर्जी मिलती है। अब ये रिएक्शन एक सिंगल स्टेप की रिएक्शन नहीं है। अभी तक छोटी क्लास में आप पढ़ते आए होंगे कि RESPIRATION की रिएक्शन एक स्टेप में हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक कितना स्टेप हो गया? एक स्टेप हो गया, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। RESPIRATION की रिएक्शन एक स्टेप में कंप्लीट नहीं होती है, उसके मैनी स्टेप्स होते हैं, लेकिन एक स्टेप सभी में कॉमन रहेगा, वो मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है? तो उसको हम पढ़ेंगे RESPIRATION के टाइप्स में। तो स्टार्ट करते हैं RESPIRATION के टाइप्स को, ठीक है? तो देखो बच्चों, पहला जो स्टेप है ग्लूकोज से, ग्लूकोज कितने कार्बन का मॉलिक्यूल होता है? सिक्स कार्बन का मॉलिक्यूल होता है। अगर मैं फॉर्मूला बताऊँ ग्लूकोज का तो C six H twelve O six ये फॉर्मूला होता है, ठीक है भाई इंसानों, याद रखना। I hope आप इस चीज को याद रखोगे। क्लियर है? हाँ जी। इसके बाद, इसके बाद अब बात करते हैं ग्लूकोज का। अभी मैंने क्या बताया था आपको कि ग्लूकोज से एनर्जी लेना ये एक सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, दो स्टेप्स आते हैं। आप देखो पहला स्टेप क्या है इसमें, पहला स्टेप है ग्लूकोज से पायरुवेट का बनना। क्या बना है ग्लूकोज से? यहाँ पर क्या बन गया है? पायरुवेट बन गया है। तो ये है पहला स्टेप। और फिर दूसरा स्टेप है पायरुवेट से एनर्जी निकालना। क्लियर है ना? तो इस तरह से ये आपके सिलेबस के हिसाब से अभी ये रिएक्शन दो स्टेप की पढ़ा रखी है। अभी आप इलेवेंथ में बायोलॉजी लेंगे तो आप इसके और भी स्टेप्स पढ़ेंगे। क्लियर है? हाँ जी। अब सुनिए ध्यान से। तो C six H twelve O six जो कि ग्लूकोज है, और ग्लूकोज क्या है? एक सिक्स कार्बन का मॉलिक्यूल है। कितने कार्बन है ग्लूकोज में? सिक्स कार्बन है, आप देख सकते हो, ठीक है ना, छह कार्बन है। इसका ब्रेक डाउन होता है पायरुवेट में, ठीक है भाई। किसमें ब्रेक डाउन होता है इसका? पायरुवेट में ब्रेक डाउन होता है। पायरुवेट का फॉर्मूला कैसे लिखेंगे? C three H four O three, ये है पायरुवेट का फॉर्मूला, ठीक है जी, याद रखना। C three H four O three ठीक है जी, ये है फॉर्मूला पायरुवेट का, कोई भी आपसे पूछ बैठे एग्ज़ाम में। तो पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाता है और पायरुवेट के साथ में भी हमें कुछ एनर्जी मिलती है, ठीक है ना, कुछ एनर्जी मिलती है। तो ये जो पहला वाला स्टेप है ग्लूकोज से पायरुवेट का बनना, ये स्टेप सभी तरह के RESPIRATION में देखने को मिलेगा। सर सभी तरह के RESPIRATION, ये क्या बताया आपने, तरह तरह के RESPIRATION भी होते हैं। तो देखिए इंसानों, सुन लीजिए ध्यान से, RESPIRATION ना दो तरह के होते हैं, एक होता है एरोबिक RESPIRATION और एक होता है एन एरोबिक RESPIRATION. ठीक है, एक होता है एरोबिक और एक होता है एन एरोबिक। एरो जहाँ वर्ड आ जाए इसका मतलब होता है एयर, और एन मतलब विदाउट एयर, ठीक है ना। तो ऐसा RESPIRATION जिसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही होगा, ऐसे RESPIRATION को हम बोलेंगे एरोबिक RESPIRATION। और ऐसा RESPIRATION जिसके लिए ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है उसको हम बोलेंगे एन एरोबिक RESPIRATION, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो ये क्या हो गए, दो टाइप हो गए किसके, RESPIRATION के। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो रहा है, तो ये कौन सा RESPIRATION होगा, एरोबिक या एन एरोबिक? ये होगा एन एरोबिक, ठीक है ना। ये कौन सा है, एन एरोबिक, ठीक है जी। अच्छा, ये हो रहा है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में, तो ये कौन सा हो जाएगा, इस तरह के RESPIRATION को हम बोलेंगे एरोबिक RESPIRATION। अब RESPIRATION चाहे एरोबिक हो चाहे एन एरोबिक हो, पहला स्टेप जो है, जो ये मैंने पहला स्टेप बताया यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये दोनों में ही देखने को मिलेगा। और पहला स्टेप है क्या, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन पायरुवेट में, किसमें, पायरुवेट में। सर इसका कोई नाम भी तो होगा, हम्म, नाम भी तो हो सकता है इस स्टेप का कुछ। तो इस स्टेप का नाम है ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस, इस स्टेप को क्या बोलेंगे हम, ग्लाइकोलाइसिस। देखिए लाइसिस मतलब होता है टूटना, ग्लाइको मतलब यहाँ पर है ग्लूकोज, तो यहाँ पर टूट भी क्या रहा है, ग्लूकोज ही तो टूट रहा है, इसीलिए हम बोलेंगे इसको ग्लाइकोलाइसिस। क्लियर है? तो पहला स्टेप दोनों में ही सेम मिलेगा, चाहे वो एरोबिक RESPIRATION हो चाहे वो एन एरोबिक RESPIRATION हो। I hope आप इस चीज को याद रखेंगे। अच्छा जी, अच्छा जी, ठीक है। पायरुवेट के अब नेक्स्ट स्टेप की बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप, ये स्टेप ही डिसाइड करता है कि RESPIRATION कैसा है, एरोबिक है या एन एरोबिक है, ठीक है। अब देखिए, अगर पायरुवेट से फर्दर जो एनर्जी हमें निकालनी है और वो एनर्जी हम इस तरह से निकाल रहे हैं कि हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है, ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, तो इस तरह के RESPIRATION को हम बोलेंगे एनएरोबिक RESPIRATION। और इस तरह का RESPIRATION हमें देखने को मिलता है यीस्ट में। यीस्ट क्या है सर? अब अगर तुम जैसे इंसानों को ये भी नहीं पता ना यीस्ट क्या है, तो आपने नाइन्थ क्लास अच्छे से नहीं पढ़ी है, तो सुन लीजिए ध्यान से यीस्ट क्या है। यीस्ट होता है एक यूनिसेल्यूलर फंगस, यूनिसेल्यूलर फंगस। और सर फंगस कहाँ पढ़े हैं? फंगस पढ़े हैं आपने, जो आपने डाइवर्सिटी वाला चैप्टर पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में, उसमें आपने पाँच तरह के किंगडम पढ़े होंगे, ठीक है ना। मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई आ गया ना, फंजाई, फंगस, और फिर प्लांटी और फिर एनिमेलिया, इस तरह से आपने पढ़ा होगा। क्लियर है जी? अच्छा, तो इसमें क्या होता है एनएरोबिक RESPIRATION में क्या होता है? अगर मैं आपसे पूछूँ एनएरोबिक RESPIRATION के स्टेप बताओ, पहला स्टेप तो सही में ही सेम मिल रहा है, जो कि क्या है, ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। और दूसरा स्टेप क्या बोलेंगे हम? दूसरा स्टेप हो जाएगा इस पायरुवेट का कन्वर्ट होना किसमें, इथेनॉल में। इथेनॉल, इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है, C two H five O H. इसमें दो कार्बन है, आप यहाँ देख भी सकते हो कितने कार्बन दिख रहे हैं यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको दो कार्बन दिख रहे हैं, क्लियर है ना। तो टू कार्बन का मॉलिक्यूल होता है इथेनॉल। तो एनएरोबिक RESPIRATION में क्या होता है, पहले स्टेप में क्या हुआ, छह कार्बन के मॉलिक्यूल से क्या बना, तीन कार्बन का मॉलिक्यूल बना, जो कि पहला स्टेप था। फिर क्या बना, दो कार्बन का मॉलिक्यूल बना, है ना। और क्या रिलीज हुई, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुई, ठीक है ना। टोटल देखो तीन हो गए, दो और एक कार्बन तीन, ठीक है ना। अच्छा, और साथ में हमें एनर्जी मिली। तो ये केस है आपका एनएरोबिक RESPIRATION का। मुझे पता आप लोगों के दिमाग में खुजली चल रही होगी कि सर ये बीच वाले को क्यों नहीं छेड़ रहे आप, इस वाले के बारे में क्यों नहीं बता रहे आप। देखो बच्चों थोड़ा सब्र रखो, ठीक है ना। सब्र का फल थोड़ा, जो भी आपका फेवरेट फ्रूट है या जो भी आपका फेवरेट टेस्ट है वो ही होता है, ठीक है। अगर मैं बोल दूं कि सब्र का फल मीठा होता है और किसी को मीठा ही पसंद ना हो तो वो तो LECTURE यहीं छोड़ के चला जाएगा बुरा मान के, है ना। ऐसा भी तो हो सकता है इंसानों। अच्छा, सेकंड स्टेप में क्या होता है, सी थ्री से सी टू, ठीक है, और प्लस एनर्जी। तो ये मेन मेन चीजें हो गई हैं। अच्छा, एरोबिक RESPIRATION में क्या होता है, यहाँ पर मैंने अभी किस बारे में बताया था, एनारोबिक के बारे में बताया था। अब मैं एरोबिक का बताता हूँ। एरोबिक में क्या हुआ था, पहला स्टेप सभी में सेम है, सी सिक्स से क्या बना, तीन कार्बन का मॉलिक्यूल बना, और फिर उसके बाद क्या बन रहा है, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है, ठीक है जी। अगर ये एक मॉलिक्यूल है तो सिक्स इंटू वन सिक्स हो गया टोटल कार्बन, और यहाँ पर दो पायरुवेट बनते हैं तो थ्री इंटू टू सिक्स हो गया अगेन, और ये कितने बनते हैं, सिक्स, सिक्स सी ओ टू बनता है। अभी मैंने जो आपको पढ़ाया था तो मैंने सिक्स सी ओ टू लिखा था ना, अब भी कितने हो गए, छह कार्बन हो गए। तो रिएक्शन हमारी बैलेंस चल रही है, और रिएक्शन बैलेंस कैसे करते हैं ये आपने फर्स्ट चैप्टर में ही पढ़ लिया होगा। क्लियर है इंसानों? हाँ जी। इसके बाद वाटर कितना बनता है, सिक्स एच टू ओ बनता है, और एनर्जी रिलीज होती है।
तो ये केस किसका है? ये केस है एरोबिक RESPIRATION का। ठीक है, ज्यादा घिचपिच हो जाएगी, अब मैं इसको इरेज करने जा रहा हूँ। बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ा दिए हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से, तीन सेकंड दे रहा हूँ। ठीक है जी, हाँ जी, अब सुनिए ध्यान से, अब आगे पढ़ाता हूँ। तो हमने ये क्लियर कर लिया कि एन एरोबिक RESPIRATION क्या होता है और एरोबिक RESPIRATION क्या होता है, इनके स्टेप्स भी हमने लिख लिए हैं। ठीक है, हम्म। अब ये जो केस है बीच वाला, इसको हम बोलते हैं फर्मेंटेशन। इसको ना तो एरोबिक RESPIRATION बोलेंगे ना ही एन एरोबिक बोलेंगे, इसको हम बोलते हैं फर्मेंटेशन। ठीक है ना, याद रखना फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन में क्या होता है, ये भी लैक ऑफ ऑक्सीजन, जब ऑक्सीजन की क्या होती है, कमी होती है, तब ये प्रोसेस अपनाई जाती है हमारे ही शरीर की सेल के द्वारा, हमारे ही शरीर की सेल के द्वारा ये प्रोसेस अपनाई जाती है। तो हमारी जो मसल सेल होती है, कई बार हम हैवी एक्सरसाइज करते हैं और हैवी एक्सरसाइज करने के दौरान जो ऑक्सीजन की सप्लाई होती है वो प्रॉपर ऑक्सीजन की जो सप्लाई होती है, ठीक है ना, ऑक्सीजन की सप्लाई जो भी सप्लाई हो रहा होगा मसल तक, वो प्रॉपरली पहुँच नहीं पाती है। जैसे कहीं पहुँच रही है, कहीं किसी मसल के पास पहुँच नहीं पा रही है, तो जिन मसल्स के पास ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं पहुँच पा रही है वहाँ पर कौन सी प्रोसेस होगी, फर्मेंटेशन होगी। ठीक है ना। और वो जगह जहाँ तक ये ऑक्सीजन की सप्लाई पहुँच पा रही है वहाँ पर फर्मेंटेशन नहीं होगा, वहाँ तो ऑक्सीजन पहुँच गया तो वहाँ क्या चलेगा, वहाँ चलेगा एरोबिक RESPIRATION। क्लियर है? ठीक है इंसानों, इंसान प्रजाति बहुत ज्यादा माइंडेड होती है, इसीलिए मैं आपको इंसानों बोल रहा हूँ। ठीक है, हाँ जी। तो याद रखें मसल सेल में होती है प्रोसेस, और होता क्या है यहाँ पर थ्री कार्बन के मॉलिक्यूल से थ्री कार्बन का ही मॉलिक्यूल बनता है और एनर्जी निकलती है। तो रिमाइंड करते हैं वापस से, एन एरोबिक RESPIRATION में क्या हुआ था, ए एन ए लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। एन एरोबिक RESPIRATION में क्या होता है सर, सी सिक्स से सी थ्री बनता है और फिर दो कार्बन का मॉलिक्यूल बनता है। ठीक है, अच्छा एरोबिक RESPIRATION में क्या होता है, ये ए आर है, ठीक है, ए आर गन नहीं है ये, जो पबजी प्लेयर्स उनके लिए बता रहा हूँ। अच्छा, उसमें क्या होता है, सी सिक्स से सी थ्री बनता है, ये स्टेप सही में सेम मिल रहा है, और फिर, फिर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और एनर्जी। ठीक है, अच्छा इसके बाद।
इसके बाद फर्मेंटेशन में क्या हो रहा है? फर्मेंटेशन में, ठीक है जी, फर्मेंटेशन क्या हो रहा है? सी सिक्स से सी थ्री और फिर सी थ्री। तो ये चीजें आपने याद रखनी है, ठीक है ना, कहाँ कहाँ सी सिक्स सी थ्री क्या क्या आ रहा है, वो सब चीजें आपने याद रखनी है। मैं आपसे पूछ सकता हूँ जब भी मैं आपसे फिजिकली रूबरू होऊँगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ तक मैंने आपको सब कुछ बता दिया फर्मेंटेशन क्या क्या देखना है। हाँ जी, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जरूर याद रखने हैं कि एनारोबिक RESPIRATION किसके अंदर देखने को मिलता है, तो आपको बता देना है एनारोबिक RESPIRATION देखने को मिलता है यीस्ट के अंदर। यीस्ट हो गए, बैक्टीरिया हो गए, ठीक है ना, बैक्टीरिया होते हैं। अच्छा, बैक्टीरिया दोनों ही तरह से RESPIRATION कर सकते हैं, एरोबिक भी और एनएरोबिक भी, ठीक है। अच्छा, फर्मेंटेशन कहाँ देखने को मिल रहा है? फर्मेंटेशन में देखने को मिल रहा है मसल सेल्स में, ठीक है ना, मसल सेल्स में। और मसल सेल्स में भी कंडीशन है, अगर मसल सेल के पास ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं पहुँच पा रही है तभी होगा ये, अदरवाइज नहीं, ठीक है। अच्छा, और एरोबिक RESPIRATION में क्या होता है? एरोबिक RESPIRATION में आप देख सकते हो यहाँ पर इसके एग्जाम्पल क्या है, यूकैरियोटिक सेल में देखने को मिलता है। किसके अंदर? यूकैरियोटिक सेल, चाहे वो प्लांट सेल हो चाहे एनिमल सेल हो, क्योंकि हमारे इस यूकैरियोटिक सेल के क्या फीचर है, यूकैरियोटिक सेल के अंदर ना माइटोकॉन्ड्रिया होता है। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा माइटोकॉन्ड्रिया नाम कोई चीज पढ़ी होगी आपने, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलता है, माइटोकॉन्ड्रिया। हाँ जी, माइटोकॉन्ड्रिया ने पढ़ा होगा, सॉसेज से पढ़ा होगा, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये प्रोसेस चलती है, और माइटोकॉन्ड्रिया मिलता किसके अंदर है? यूकैरियोटिक सेल के अंदर। तो ऐसे बोल सकते हैं कि ये जो प्रोसेस है वो यूकैरियोटिक सेल में चलती है। क्लियर है जी? अच्छा अच्छा, आप फ्यूचर में ना इस प्रोसेस का नाम पढ़ लेंगे, ठीक है, खुजली मत मचाओ ज्यादा। अच्छा, एक क्वेश्चन आ सकता है आपसे पूछने के लिए, जब आपने सब तरह के फॉर्मूले जान ही लिए हैं तो आपसे पूछ सकता है कोई भी चलता फिरता इंसान कि बच्चों अच्छा तुम्हें पायरुवेट का फॉर्मूला आता है, इथेनॉल का फॉर्मूला आता है, कार्बन डाइऑक्साइड का आता है, लैक्टिक एसिड का भी सुना तो लगे हाथ, तो को लगे हाथ बता दें लैक्टिक एसिड का formula C three H six O three, ठीक है ना, ये फॉर्मूला है लैक्टिक एसिड का। क्लियर है जी, याद रखेंगे। इससे ज्यादा और ज्ञान लोगे तो ना फिर उल्टी कर जाओगे, इसलिए मैं लिमिटेड ज्ञान देता हूँ आपको, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं फटाक से। तो यहाँ तक मैंने आपको पढ़ाया ग्लूकोज का ब्रेकडाउन, और इस ग्लूकोज के ब्रेकडाउन को हम क्या बोलते हैं, RESPIRATION बोलते हैं, ठीक है भाई। हाँ जी, इसको ही क्या बोलते हैं, RESPIRATION बोलते हैं। अब फिलहाल आगे चलते हैं। हाँ जी, आगे बताता हूं मैं तुम्हें कि जो हम CO2, मैंने अभी आपको क्या बताया था कुछ देर पहले, RESPIRATION में हम ऑक्सीजन ले रहे थे, इस, इस ऑक्सीजन का क्या काम था, ब्रेकडाउन कराना ग्लूकोज का, ठीक है। अच्छा, और फिर हम रिलीज क्या करते थे, हम रिलीज करते थे CO2 को रिलीज करते थे बॉडी से, ठीक है ना, किससे, अपनी बॉडी से।
तो बॉडी के अंदर हम ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और CO2 को बाहर छोड़ते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन को अंदर लेने की प्रोसेस को हम बोलते हैं इंस्पिरेशन, इसको बोलेंगे इंस्पिरेशन। और CO2 को बाहर छोड़ने की प्रोसेस को हम बोलेंगे एक्सपीरेशन, ठीक है ना। अच्छा, इसके लिए और वर्ड दे सकते हैं आपकी बुक में, जैसे कि इसको इनहेलेशन भी बोल रखा है, इनहेल करना, ठीक है ना, सांस अंदर लेना, और ये एक्सहेल करना। अब इस बात को पता कैसे लगाएँगे? कोई मेरे से साइंटिफिक प्रूफ मांगने लग जाए कि भाई बताओ, आप जो ये बात बोल रहे हो कि हम CO2 release करते हैं, इस बात का कोई साइंटिफिक प्रूफ है? तो है। देखो भाई, हम क्या करते हैं, एक टेस्ट ट्यूब में सॉल्यूशन लेते हैं और उस सॉल्यूशन की रिएक्शन जब भी मैं CO2 से कराऊँगा तो उसका कलर जो हो जाएगा वो मिल्की हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? मिल्की। ये चीज आप ना केमिकल रिएक्शन नाम के चैप्टर में पढ़ ली होगी इस तरह से। मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ कुछ, जैसे कि लाइम स्टोन का फॉर्मूला आपने याद रखना। लाइम स्टोन क्या होता है? सी ए सी ओ थ्री, ठीक है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूँ हाइड्रेटेड लाइम क्या होता है, जिसको लाइम वाटर बोलते हैं, हाइड्रेटेड लाइम को क्या बोल देते हैं? लाइम वाटर बोल देते हैं, ठीक है ना। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्लियर है? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। अच्छा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है ना, याद रखना। एक्चुअली इसका नाम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और इसका नाम है कैल्शियम क्लोराइड। इसका क्या नाम है? कैल्शियम क्लोराइड, लाइमस्टोन का। क्विक लाइम का क्या फॉर्मूला है? इसको हम बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। अरे तेरे, हाँ जी, हो जाता है इधर उधर, हम्म, हम्म, हाँ सॉरी, इसको हम बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। तो कोई आपसे कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है? सी ए ओ है। इसका कॉमन नेम क्या है? क्विक लाइम इसको हम बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैंने आपको तरह तरह के लाइम पढ़ा दिए हैं, हालाँकि ये केमिस्ट्री का पोर्शन है, लेकिन मैं ये समझ के चलता हूँ कि आप लोग कुछ पढ़ के ही नहीं आओगे, ठीक है, इसलिए मैं आपको सब कुछ पढ़ा रहा हूँ। अब देखो, हमने जो यहाँ ले रखा है लाइम वाटर ले रखा है। मैंने अभी ये क्या बताया, मतलब यहाँ पे क्या ले रखा है मैंने, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस ले रखा है। और जब इसकी रिएक्शन मैं किससे कराऊँगा, सी ओ टू से कराऊँगा, क्योंकि मैं यहाँ पे सिरिंज से क्या छोड़ रहा हूँ, इसके अंदर सी ओ टू छोड़ रहा हूँ। तब इसका कलर क्या हो गया, इसका कलर कन्वर्ट होकर के हो जाता है मिल्की। मिल्की क्यों हो गया, क्योंकि जो सी ए सी ओ थ्री है ये व्हाइट कलर का होता है, और व्हाइट मिल्की एक ही तो बात है, ठीक है ना, मिल्की कलर का होता है। क्लियर? तो जब हम इसकी रिएक्शन इसके साथ कराते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब मैं CO2 मिला रहा हूँ तो क्या बन गया, ये लाइम स्टोन बन गया इसके अंदर। क्लियर है? क्या बन गया यहाँ पे, लाइम स्टोन बन गया। और इसी वजह से इसका कलर कैसा हो जाता है, मिल्की हो जाता है। क्लियर है जी? अच्छा, ये काम तो मैंने सिरिंज से किया था, मतलब मुझे पता था कि सिरिंज के अंदर मैंने क्या भर रखी है, CO2 भरा हुआ है। तो ये बात प्रूफ हो गई कि लाइम वाटर के साथ जब CO2 रिएक्ट करेगा तो मिल्की कलर आएगा। अब जो हमारा क्वेश्चन चल रहा था कि हम एक्सहेल करते हैं CO2 को ही, हम CO2 को ही रिलीज करते हैं, इसका प्रूफ हम कैसे लेंगे? अब हमने ये पाइपलाइन जो है आ, उसके अंदर अब हमने अपने मुँह से क्या छोड़ा, CO2 छोड़ा, ठीक है ना। हमें नहीं पता कौन सी गैस है, ठीक है ना, हमें नहीं पता कौन सी गैस है, लेकिन जब उसने रिएक्शन की इसके साथ तो उसका कलर भी सेम वही हो गया। तो इसका मतलब क्या है, जो इसके अंदर गैस थी वही सेम गैस हमने यहाँ से रिलीज करी है, दैट इज CO2। तो इस रिएक्शन से, इस तरह के एक्सपेरिमेंट से प्रूफ हो जाता है कि हम CO2 को ही रिलीज करते हैं। ठीक है जी, बहुत ही बारीकी से एक एक कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है ना। इसी बात पर सपोर्ट करें हमें इस चैनल को, ठीक है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। तो आई होप आपको ये सब पता चल जाएगा, और ये ना एग्जाम में पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको पढ़ाया है। क्लियर है जी? इसके बाद आगे बात करते हैं। हाँ जी, एटीपी का कॉन्सेप्ट है। एटीपी का कॉन्सेप्ट क्या है, देखिए भाई, हमारे शरीर में ना दो तरह की रिएक्शन चलती हैं। शरीर में क्या, हर जगह दो ही तरह की रिएक्शन चलेंगी, ठीक है जी। अगर मैं आपसे बात करूँ तो, तो बात कर लेते हैं रिएक्शन के रिगार्डिंग। हाँ जी, सेल के अंदर दुनिया भर की रिएक्शन चलती है, मैंने आपको पढ़ा रखा है, ठीक है ना। सेल के अंदर दुनिया भर की रिएक्शन चलती है, जिसको हम मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। हमारे बॉडी के अंदर जितनी भी रिएक्शन चल रही हैं, जितनी भी रिएक्शंस चल रही हैं हमारी बॉडी में, उसको हम बॉडी का क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। क्लियर है? मतलब रिएक्शन चल रही है, ठीक है। अब कुछ रिएक्शन ऐसी होती हैं, ठीक है ना, कुछ रिएक्शन ऐसी होती है जिनके अंदर हमें एनर्जी सप्लाई करनी पड़ती है। क्या करनी पड़ती है? एनर्जी सप्लाई करनी पड़ती है, और तब जाकर के वो कुछ कंपाउंड बनाता है। और कुछ रिएक्शन ऐसी होती हैं जो कि, अच्छा क्वालिटी खराब नहीं करेंगी, क्या पता है ये सब आप इसके स्क्रीनशॉट लेते हो, क्या पता आपको अच्छा ही लगे बाद में देखने में, तो क्वालिटी खराब नहीं करेंगे, ठीक है। हाँ जी, कुछ रिएक्शन ऐसी होती हैं कि जिसमें से एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है ना। इसमें से क्या होती है, एनर्जी रिलीज होती है, प्लस एनर्जी।
तो ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर से एनर्जी निकलती है, उन रिएक्शन को हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्या बोलेंगे? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और कुछ रिएक्शन ऐसी होंगी जिसके लिए हमें क्या करना पड़ रहा है, एनर्जी की सप्लाई करनी पड़ रही है। मतलब इस रिएक्शन को कराने के लिए क्या देना पड़ रहा है हमें, इसमें एनर्जी देनी पड़ रही है। तो इस तरह की रिएक्शन को हम बोलेंगे एंडोथर्मिक। ठीक है जी, इसको हम क्या बोलेंगे? एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलेंगे। हालाँकि ये कॉन्सेप्ट आपके केमिस्ट्री के हैं, लेकिन अगेन मैं वही बात बोलूँगा, मैं तो यही मान के चलता हूँ कि तुम लोग कुछ पढ़ के ही नहीं आओगे, है ना भाई, नालायक इंसानों। अब सुनो, एटीपी का क्या कॉन्सेप्ट है? हम अपने घर की जो संपत्ति है, जो भी मुद्राएँ हैं, मुद्रा या फिर करेंसी है या फिर धन है, चलो धन बात करते हैं, धन, ठीक है ना, हमारे घर का जो मनी है, मनी, उस मनी को हम क्या बोलते हैं, उसकी करेंसी क्या है? उसकी करेंसी है रुपया। क्या है? रुपया। ऐसे ही जो भी एनर्जी है, एनर्जी, एनर्जी की करेंसी क्या है? एटीपी, ठीक है ना। आप रिलेट कर पा रहे होंगे, जैसे कि मनी, सब जानते हैं मनी कुछ होता है, लेकिन मनी की करेंसी क्या है जो हम एक्चुअल में देखते हैं वो होता है रुपया। ऐसे ही एनर्जी, एनर्जी करेंसी क्या होती है? एटीपी होती है। जैसे पैसा खर्च करके हमें कुछ ना कुछ काम कराने को मिलता है, जब हम पैसा खर्च करते हैं तो हमारा कोई ना कोई वर्क हो रहा होता है, जैसे work one, work two, work three. ऐसे ही एटीपी के लेन देन से हमारे शरीर में रिएक्शन चल रही होती है, reaction one, reaction two, reaction three, ठीक है ना। तो इसीलिए हम एटीपी को बोल देते हैं एनर्जी करेंसी। इस बात को समझ जाएँगे तो डेफिनेटली बहुत ज्यादा फायदे में रहने वाले हो, ठीक है। अब मैं इसको इरेज कर दे रहा हूं। अब देखो भाई, हमारे शरीर में कुछ ऐसी रिएक्शन होती हैं जिसके रिजल्ट में हमें एनर्जी मिलती है। एनर्जी किस फॉर्म में मिलेगी? एटीपी की फॉर्म में मिलेगी, ठीक है। तो ऐसी रिएक्शन को हम बोलेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हमें क्या मिलेगा? एटीपी बनता हुआ दिखाई देगा बॉडी में, ये बात याद रखना। अब ये चीज केमिस्ट्री में नहीं है। और एंडोथर्मिक रिएक्शन में क्या मिलेगा हमें? एंडोथर्मिक रिएक्शन में हमें एटीपी टूटता हुआ दिखाई देगा। जैसे कि यहाँ पर एटीपी अब टूट रहा है, किसमें टूट रहा है? एडीपी में टूट रहा है और फॉस्फेट में टूट रहा है और एनर्जी रिलीज कर रहा है। तो एंडोथर्मिक रिएक्शन में एटीपी ब्रेक होता है, ठीक है ना। एंडोथर्मिक रिएक्शन में क्या होगा? एटीपी का ब्रेक डाउन होगा, ठीक है, ब्रेक डाउन या फिर एटीपी यूज होगा, एटीपी कम होगा, ठीक है। और एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या होगा, एटीपी का प्रोडक्शन होगा। याद रखना भाई, ये क्वेश्चन कंपटीशन में पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो एंडो एक्सोथर्मिक में क्या होता है, एटीपी प्रोडक्शन होता है, ठीक है। और एंडोथर्मिक में क्या होता है, एटीपी का ब्रेकडाउन होता है। आई होप आप इसको याद रखेंगे। अब एटीपी का, एटीपी का ब्रेकडाउन कैसे होता है, इसके लिए आप इस रिएक्शन को देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है ना। और ये भी याद रख लें कि एक एटीपी जब टूटता है तो कितनी एनर्जी निकलती है, 30.5 किलो जूल पर मोल। ये यूनिट है किलो जूल, ठीक है ना, ये एनर्जी की यूनिट है पर मोल। क्लियर है? अच्छा, अगर मैं आपसे कहूँ कोई ऐसी रिएक्शन है जिस रिएक्शन को कराने के लिए मुझे 61 किलो जूल पर मोल एनर्जी की जरूरत पड़ रही है, ऐसी कोई भी रिएक्शन जिसको कराने के लिए मुझे 61 किलो जूल पर मोल की क्या पड़ रही है, जरूरत पड़ रही है, ठीक है। तो आप खुद बताएँ इस रिएक्शन में कितने एटीपी के मॉलिक्यूल यूज में आएँगे, ठीक है ना। एक एटीपी का मतलब है इतनी एनर्जी, दो एटीपी का मतलब हो जाएगा इतनी एनर्जी, तो कितने एटीपी के मॉलिक्यूल यूज में आएँगे, टू एटीपी के मॉलिक्यूल यूज में आएँगे। इस क्वेश्चन को और एक तरीके से देखते हैं। मान चलिए कोई एक्सोथर्मिक रिएक्शन हमें दे रखी है और बोला गया है कि इस एक्सोथर्मिक रिएक्शन के रिजल्ट में मुझे मिला है, आ, मुझे मिला है 61 किलो जूल पर मोल एनर्जी मुझे मिली है, ठीक है ना। किसी भी हमारे बॉडी के अंदर कोई एक्सोथर्मिक रिएक्शन चली और उसके रिजल्ट में मुझे क्या मिला, 61 किलो जूल पर मोल एनर्जी मिली। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हुआ कि इस रिएक्शन के रिजल्ट में मुझे दो एटीपी मिल रहे हैं, ठीक है जी, याद रखिएगा, क्योंकि एक एटीपी जब टूटता है, जब टूटता है तो एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट और एनर्जी रिलीज होती है। अच्छा, आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया है, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि आप लोग यहाँ कहने की जरूरत कि सर एडीपी क्या है, ये क्या है, ये और क्लियर कर दो, और ये एटीपी दिखता कैसा है ये और बता दो ना सर, है। तो सुनिए ध्यान से, इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो और अब मैं यही बता देता हूं आपको। फिलहाल मैं ऐसी उम्मीद रखता हूं कि आप लोगों को एक्सोथर्मिक, एंडोथर्मिक और कितनी एनर्जी है और इसका मतलब क्या होगा वो आपको समझ में आ चुका होगा। फिलहाल मैं आपको बस इनकी स्ट्रक्चर और दिखा देता हूँ, ठीक है जी। तो उसको मैं इरेज कर रहा हूँ।
हम्म। अब देखो एटीपी की जो रियल स्ट्रक्चर है वो तो बच्चों इस तरह की है, ठीक है ना, इस तरह की। अब इसमें आप क्या देख रहे हो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से जो यहाँ तक आप स्ट्रक्चर देख रहे हो इसको हम बोल रहे हैं एडिनोसिन। क्या बोल रहे हैं? एडिनोसिन। और इस एडिनोसिन के साथ आप देखो कितने फॉस्फेट जुड़ रहे हैं, एक, दो, तीन, मतलब कि एक पी, दो पी और तीन पी। तो इन टोटल मैं ये कह सकता हूँ कि एक एडिनोसिन के साथ तीन फॉस्फेट जुड़े हुए होते हैं, ठीक है ना, तीन फॉस्फेट जुड़े हुए होते हैं। और रिएक्शन के बाद क्या हो जाता है, इन तीन फॉस्फेट में से एक फॉस्फेट अलग हो जाता है। अब ये क्या हो गया, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट हो गया और एक फॉस्फेट अलग हो गया। और अलग होती हैं जब कुछ भी चीजें केमिस्ट्री में या बायोलॉजी में या साइंस में कुछ भी बॉन्ड जब टूटते हैं, जैसे कि इनके बीच में क्या बने हुए हैं, यहाँ पर ये बॉन्ड ही तो बने हुए हैं, ऐसे इनके बीच में क्या बने हुए होंगे, बॉन्ड बने हुए होंगे। मैं कल दूसरे पेन से बना देता हूँ, क्या बने होंगे इनके बीच में, बॉन्ड बने हुए होंगे। अब जैसे ही ये बॉन्ड ब्रेक होता है, याद रखना, जब जब बॉन्ड ब्रेक होंगे, जब जब बॉन्ड टूटेंगे, तब तब एनर्जी रिलीज होगी। क्या होगी? एनर्जी रिलीज होगी। और एनर्जी रिलीज कौन से रिएक्शन में होती है? एक्सोथर्मिक में होती है सर। बस इतना ही चैंपियन की तरह पढ़ने लग जाओ, ठीक है ना। रटा तो कोई भी देगा तुम्हें, लेके नोट्स, रटो मत, समझो चीजों को। और जब जब हमें बॉन्ड बिल्ड करना होगा, इसका अपोजिट खुद अंदाजा लगा लो, जब जब हमें बॉन्ड क्या करना होगा, बनाना होगा। और जब जब हमें बॉन्ड बनाना होगा तब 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 एनर्जी क्या होगी, एनर्जी की सप्लाई हमें करनी पड़ेगी। एनर्जी क्या करनी पड़ेगी, सप्लाई करनी पड़ेगी। अच्छा, अब यहाँ से लगे हाथ ये भी याद रख लीजिए, लगे हाथ हैं भाई, लगे हाथ, हम्म, आप ये भी याद रख लीजिए कि जिस रिएक्शन में एनर्जी रिलीज हो रही है, अच्छा मैं पूरे को ले लेता हूँ एक बारी में, तो जिस रिएक्शन में बॉन्ड ब्रेक होते हैं उस रिएक्शन को हम क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है ना, एक्सोथर्मिक। तो ये भी आप अंदाजा लगा लीजिए अभी से। और किसी भी स्कूल से बच्चे से पूछना आप क्वेश्चन को घुमा के ऐसे कि यही बता, तूने बहुत पढ़ लिया, अब मुझे ये बता कि अगर किसी रिएक्शन में बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो बता वो कैसे रिएक्शन होगी, एक्सोथर्मिक या एंडोथर्मिक। तब वो जवाब शायद ना दे पाए और आप जवाब दे पाओ, तो आप उसको समझा देना कि भाई ऐसे नहीं ऐसे होता है, ठीक है। और पढ़ कहाँ रहे हैं, यहाँ पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। तो इसको रिएक्शन हम बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है ना? तो यहाँ से आपको एक और चीज़ क्लियर हो गई। बॉन्ड बिल्ड होता है तो एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है और बॉन्ड टूटता है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। क्योंकि जब जब बॉन्ड टूटेगा तब तक एनर्जी रिलीज़ होगी और एनर्जी रिलीज़ होती है मतलब एक्सोथर्मिक और जब जब बॉन्ड बिल्ड होता है तो एनर्जी हमें सप्लाई करनी पड़ती है और उसको हम बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। फ़िलहाल मैं बात कर रहा हूँ एक्सोथर्मिक की, तो इसको समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया है कि यहाँ पर क्या टूटा है, इस दोनों पी के बीच में का जो बॉन्ड है वो टूट चुका है। यहाँ पर जो ये दोनों के बीच में जो बॉन्ड था वो क्या हो गया, यहाँ पर ब्रेक हो गया, ठीक है ना। यहाँ पर ये ब्रेक हो गया बॉन्ड, और बॉन्ड ब्रेक हो जाता है तो एनर्जी मिलती है नहीं मिलती, वो क्या हमें मिल गई, बस खत्म, इतना ही तो पढ़ा रहा हूँ मैं तुम्हें। अच्छा, अब एंडोथर्मिक की बात करते हैं। एंडोथर्मिक के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एंडोथर्मिक के केस में चीजें उलट जाएँगी। मैं इसको यहीं की यहीं समझा देता हूँ, क्यों मैं खामा खा, चलो लिख देते हैं, मेरे को आलस आ रहा था अभी, है ना, लेकिन आप लोगों के लिए मैं आलस में नहीं आऊँगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे एडिनोसिन डाइफॉस्फेट है, ठीक है जी, इसके साथ मुझे अब एक और फॉस्फेट को जोड़ना है, मतलब बॉन्ड बनाना है, तो क्या करना पड़ेगा, एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, एनर्जी देनी पड़ेगी, और एनर्जी जब मैं दूँगा तब जाकर के मुझे क्या मिलेगा, तब मुझे मिल जाएगा यहाँ पर एटीपी मिल जाएगा, ए और तीन फॉस्फेट, ठीक है ना। और क्या करना पड़ा मुझे, क्या करना पड़ा इसके लिए सर, एनर्जी देनी पड़ी, ठीक है, क्या करनी पड़ी, एनर्जी देनी पड़ी। कोई भी आपसे पूछे कितनी एनर्जी देनी पड़ती है, तो उतनी एनर्जी देनी पड़ेगी जितनी निकलती है, thirty point five kilo joule per mole, ठीक है ना। मतलब एटीपी, मतलब कि एडीपी के साथ जब मैं इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को जोड़ूँगा, इसका मतलब होता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ठीक है ना। हाँ जी, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को जब मैं जोड़ूँगा यहाँ पर, यहाँ पीआई का मतलब इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, अच्छा लिख रहा है यहाँ पे, मैंने देखा नहीं था, यहाँ लिख रहा हुआ है, ठीक है। अच्छा, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को जब जोड़ूँगा तो क्या मिलता है मुझे, एटीपी मिलता है, क्लियर है ना। और ये कैसे रिएक्शन है, एक ये एक ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है। और ये रिएक्शन कैसी है, एक ये रिएक्शन एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है ना। अच्छा जी, बहुत अच्छा समझ में आया होगा आपको। एटीपी इस तरह से आपको पूरे और जो आपके इंडस्ट्री है जो यहाँ पर इस तरह से शायद ही आपको कोई पढ़ाए, और जो पढ़ाए वो ही अच्छे टीचर्स हैं, ठीक है। हाँ जी, इसके बाद बात करते हैं फर्दर आगे डिस्कस करते हैं। इसको मैं इरेज कर देता हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। हम्म अच्छा जी, आगे चलते हैं हम इंसानों, ठीक है, ध्यान से सुननी अब आगे, और हम बात करते हैं प्लांट्स कैसे कैसे, अच्छा इसको मैं कल ही पढ़ा दूँगा, ठीक है। कल वाले LECTURE में हम पढ़ेंगे RESPIRATION प्लांट, शायद आप बहुत ज्यादा पढ़ चुके हैं, हालाँकि पढ़ा तो मैं देता आपको प्लांट्स कैसे कैसे RESPIRATION करता है, ठीक है, ये सब मैं पढ़ाता आपको, लेकिन ये हम कल डिस्कस कर लेंगे। LECTURE अगर मैं ज्यादा बड़ा कर दूँगा तो शायद आप बोर भी हो जाएँ, है ना। अच्छा, तो मिलते हैं आप लोगों से कल इसी चैनल पर, ठीक है, इसी LECTURE के साथ में।